चलिए नमस्कार दोस्तों, आ, मेरा नाम दीपक है और मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही जरूरी सूचना। दोस्तों आज एक देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज किया, ठीक है। इस मैनिफेस्टो को मैंने भी एक घंटे पूरा सुना और उसमें हमारे लिए जो है एक बहुत काम की बात निकल के आई, जिसको प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में भी हाईलाइट किया। प्राइम मिनिस्टर ने पूरा अपना मैनिफेस्टो बताया कि अगर वो आगे सरकार में आते हैं तो उनके क्या-क्या प्लान रहेंगे, और उस भाषण के दौरान उन्होंने एक बहुत जरूरी बात जो हम सब लोगों के लिए बहुत जरूरी है वो है कि उन्होंने EMRS की भर्ती को लेकर हाईलाइट किया कि हम EMRS के स्कूलों को बनाने पर बहुत काम करेंगे, उसकी भर्ती प्रक्रिया को लगाने पर बहुत काम करेंगे। दोस्तों ऐसा वर्ड सीधा प्राइम मिनिस्टर से आना है ना, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इनकी सरकार अगली बार आने वाली है, वो सेपरेट इशू है, वो पॉलिटिकल इशू है, बट मैं मान के चल रहा हूं कि हमारे जो करंट प्राइम मिनिस्टर है उनके मुंह से ये सीधी बात निकल के आना कि EMRS की भर्ती को है ना एक्सपेडाइट किया जाएगा, उसको और आगे बढ़ाया जाएगा, उसके स्कूलों का निर्माण करके उसकी जितनी भी प्रक्रिया है वो सब पूरी की जाएगी, राइट। और यही बात उनके मैनिफेस्टो में भी क्लियर क्लियर मेंशन की गई है। तो दोस्तों अपने आप में एक ये बहुत मोटिवेटिंग बात है, अपने आप में एक ये बहुत ही हमारे लिए, और मैं आपको डे वन से बोल रहा हूं ये बात कि देखिए EMRS एक ऐसी भर्ती है जो मेरे को लगता है कि सबसे इंपॉर्टेंट भर्ती होने वाली है 2024 के अंदर, क्योंकि सबसे ज्यादा वैकेंसी वहीं से मुझे उम्मीद लग रही है, लगभग 10 से 15 हजार वैकेंसी वहां से निकल सकती है गवर्नमेंट जॉब की, राइट। उधर यूपी टीजीटी भी अपना एक जो है उससे भी निकल के आ सकती है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं, देखिए ये कहां पर इन्होंने मेंशन किया है। तो बीजेपी, बीजेपी के जो मैनिफेस्टो है उनका मेन मेन पॉइंट है दोस्तों, यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर क्लियर क्लियर लिखा है 740 एकलव्य रेजिडेंशियल मॉडल जो है उनको प्रायोरिटाइज किया जाएगा, उनके ऑपरेशंस को देखा जाएगा, उनमें जो जो, आ, कमियां हैं वो पूरी की जाएंगी। मैं एक बार पढ़ देता हूं, 740 Eklavya model residential school will be established to prioritise the education of the tribal children with efforts to expedite the construction and operations of the remaining schools. यानी जो बचे हुए स्कूल है उनको तेजी से बनाया जाएगा, उसमें जो ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स है वो सारी पूरी की जाएंगी। तो गाइज ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मैं मान के चल रहा हूं कि जो आ, क्या कहते हैं ये चीज है, ये अगर सरकार दोबारा रिपीट होती है और नहीं भी होती है गाइज, तो मुझे लगता है दूसरी सरकारों की भी ये प्रायोरिटी रहती है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि पुरानी सरकार की सारी पॉलिसी हटा दी जाती है, क्योंकि ये तो काम पहले सरकार से चला आ रहा है, ठीक है। तो सरकार कह रही है हम इसको और तेजी से करेंगे, तो इसका मतलब ये पहले से किसी पर्टिकुलर पार्टी का काम नहीं होता, ये ये सरकार का काम होता है। तो सरकार की पॉलिसी आने वाली सरकारें भी लगभग लगभग आगे बढ़ाती है, है ना। और स्कूल और उसको लेकर कभी पॉलिसी में ज्यादा चेंज आते भी नहीं है।
तो मेरा मानना है, मैं बड़ा पॉजिटिव हूं इस चीज को लेकर कि जून और जुलाई के अंदर इसकी भर्ती आपको देखने को मिल सकती है। और लास्ट टाइम दस हजार निकली थी, लोग अब प्लेस भी हो गए हैं, स्कूल्स उनको मिलने स्टार्ट हो गए हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक मेटिकुलस प्रोसेस चला है, ठीक है ना, और शानदार एग्जाम रहा था। तो आप लोग दोस्त जुड़ जाइए, लग जाइए, कनेक्ट हो जाइए। ये नंबर भी मेरा दिया हुआ है eight eight one seven eight nine seven zero nine six one, इस पर भी आप कॉल करके कोई भी चीज की जानकारी लेनी है ले सकते हैं। हमारे पास पेड कोर्सेज अवेलेबल है। मैं साढ़े दस बजे यूट्यूब पर आता हूं सुबह, है ना, रात को नहीं, सुबह साढ़े दस बजे मैं इंग्लिश की तैयारी कराता हूं और हमारा पूरा आपको EMRS के लिए सपोर्ट रहेगा। तो आप सब लोग हमारे से कनेक्ट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। मेरी यूट्यूब वीडियो में आप सब लोग मैक्सिमम आ सकते हैं। साढ़े दस बजे मैं तैयारी कराता हूं सुबह। तो ये जानकारी आपको देनी थी और ये मेरे लिए, मैं बड़ा खुश था, मैंने खुद उसको रिपीट कर करके काफी बार देखा जब प्राइम मिनिस्टर ने खुद बोला कि भाई हम लोग जो है EMRS को लेकर काफी काम करेंगे। तो दोस्तों एक बड़ी प्रॉमिसिंग न्यूज, एक बहुत पॉजिटिव न्यूज है जो हमारे लिए है, ठीक है। तो कनेक्ट रहिएगा, जुड़े रहिएगा, ऐसे ही मैं न्यूज़ और बाकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता रहूंगा। Thank you so much for watching this. My name is Deepak, bye bye guys, thank you.